यहां पर देखिएगा, एक शब्द है मेरे पास सु और एक शब्द है उक्ति। यहां पर क्या हुआ, स में क्या है बोलो उ, और उक्ति का पहला क्या है बोलो उ, तो इस शब्द वर्ण क्या बनेगा बोलो उ, और ये दोनों की जगह एक बड़ा उ हो गया और शब्द क्या बन गया बोलो सुक्ति। सही है क्या? सही है क्या बोलो? तो ये ह्रस्व नहीं करो, ये क्या ध्यान रखो, ये बड़ा उ करो तो शब्द क्या बनेगा बोलो सूक्ति। क्या बनेगा? और इसका उच्चारण भी इसी प्रकार से हमें करने की आदत डालनी चाहिए। सूक्ति नहीं है बोलो क्या है सूक्ति। कल जैसे मैं बता रहा था कि हम लिखते ईश्वर हैं और बोलते क्या है ईश्वर, लिखते क्या है ऐश्वर्य और हम बोलते क्या है ऐश्वर्य। तो इस तरह से सूक्ति शब्द हो गया। इसी तरह से देखो यहां पर दोनों छोटे थे, अब बड़ा मिलाता हूं। भूधन ऊर्जा, ऊ में जो है बड़ा ऊ था भ में, और ऊर्जा का ऊ बड़ा है, ऊ जो है इन दोनों के स्थान पर ये एक था, ये दो था और ये एकादेश कहलाएगा और ये शब्द क्या बनेगा बोलो भूर्जा। अभी एलडीसी में पूछा गया था कि भूर्ध्व का संधि विच्छेद क्या है, तो एक तो भू है और एक ऊर्ध्व है। इसको कुछ लोग उधर्व बोल देते हैं, ये ध्यान रखिएगा। इसका विशुद्ध उच्चारण जो है वो होता है ऊर्ध्व। क्या होता है बोलो ऊर्ध्व। तो भू और ऊर्ध्व से भूर्ध्व बनेगा, भू और ऊर्जा से भूर्जा बनेगा, भू और ऊष्मा से भूष्मा बनेगा। इसी तरह से एक शब्द है अनु और एक शब्द है उदित। न में क्या है उ, इधर भी उ है, उ के बाद में उ आएगा तो एकादेश हो जाएगा और शब्द क्या बनेगा बोलो अनुदित। क्या बनेगा बोलो अनुदित। इसी तरह से एक शब्द है वधु में उ बड़ा होता है, आगे उत्सव है, याद रखें इधर उ है उधर उ है, उ उ मिलकर के उ बनेगा और ये शब्द बनेगा जो बनेगा वधूत्सव, वधूत्सव। और वधु और ऊर्जा शब्द क्या बनेगा वधूर्जा, दोनों और बड़े आ सकते हैं। तो ये जितनी तमाम तरह की जो स्थितियां इसमें बन सकती है वो मैं बता चुका हूं, ये ध्यान रखिएगा। वापस वहां पर आपको लिए चलता हूं मैं आपको। अ आ परस्पर कैसे भी आएगा आ बनेगा, ई ई परस्पर कैसे भी आएगा ई बनेगा, उ और उ परस्पर कैसे भी आएगा उ बनेगा, और री के बाद में री जब आता है तो दीर्घ री बनता है। फिर से कह रहा हूं, हिंदी में दीर्घ री को माना नहीं जाता, लेकिन फिर भी इसके उदाहरण जो हैं वो परीक्षाओं में पूछा जाता है, इसलिए मैं चौथा पार्ट पढ़ा रहा हूं। किसका? दीर्घ संधि का। दीर्घ संधि का चौथा पार्ट यह है कि री का योग यदि री से हो जाए या आगे पीछे कैसे भी आ जाए तो ये बनेगा क्या? री। और जैसे क में जब री जोड़ते हैं तब इसको इसकी वर्तनी ऐसे लगती है, और क में जब री जोड़ते हैं तब इसकी वर्तनी वर्तनी जो है वो ऐसे लगती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट आज की कक्षा की बात, ये ध्यान रखिएगा। अब देखिएगा हमें ध्यान क्या रखना है इसमें। एक तो मैं आपको इस बात से भिन्न प्रसंग में मैं आपको एक जानकारी देना चाह रहा हूं।
बच्चों, हुआ क्या कि आरंभ में हमारे पास जो री था, जब ये उत्पन्न हुआ तो ये री ह्रस्व री था और ये वाला क्या था? दीर्घ री था। ये ध्यान रखिएगा, ये ह्रस्व री है और ये कौन सा था? दीर्घ री था। लेकिन धीरे धीरे हमने किया क्या, हिंदी वालों ने किया क्या, अपनाया तो बड़े री को। जैसे देखो ये ह्रस्व उ की मात्रा है और ये दीर्घ उ की मात्रा है, ठीक वैसे ही यहां पर विधान था, ये ध्यान रखिएगा। लेकिन हमने क्या किया, अपनाया तो बड़े वाले को और हमने इसको बोल क्या दिया, छोटा। क्या बना दिया? ह्रस्व बना दिया। और धीरे धीरे हमने इतना जबरदस्त इसका अभ्यास किया गलत चीज का कि आज पूरे भारतवर्ष में कश्मीर से लेकर के कन्याकुमारी तक सभी लोग ऐसा ही लिखते हैं, लिख बड़ा रहे हैं और बोल क्या रहे हैं, छोटा। और इस गलती को छिपाने के लिए एक फॉन्ट विकसित कर लिया गया कि ये छोटा और ये बड़ा, ये छोटा है और ये क्या है, बड़ा है। तो बहुत सारी चीजें हैं जिनको हमें शोधन करने की आवश्यकता है, लेकिन क्योंकि हम कुछ गलतियों में इतना आगे बढ़ चुके होते हैं कि जीवन वापस उसको सुधारने का अवसर नहीं देता। यहां पर कुछ मैं उदाहरण देता हूं, देखो आपको एक शब्द है पितृ। अब पितृ शब्द में हरस मूलतः तो ये री मिला था, लेकिन यहां पर मैंने आपको बताया क्या है री। इस बात को केवल आपने सीख ली और सीखने के बाद में यहीं पर किसी को बताने के लिए काम आएगी, परीक्षा में काम नहीं आएगी, ये ध्यान रखिएगा। इसलिए मैंने आपको एक अतिरिक्त ज्ञान दिया। यदि आप 1980 से पहले की मुद्रित पुस्तकों को यदि ध्यान से पढ़ोगे, वैसे तो है नहीं, आप तो पुस्तकें फर्स्ट ईयर में जाते हो, सेकंड ईयर में जाते ही फर्स्ट ईयर वाली बेच देते हो, है ना, नहीं बेचते हो, हैं, चलो अच्छी बात है। लेकिन यदि आप 1980 से पहले की पुस्तकों को देखोगे तो आपको ये समझ में आएगा कि भाई ह्रस्व री कैसा है। तो अब ये पितृ शब्द हिंदी में चल रहा है ना, पितृ के साथ में यदि मैं ऋण शब्द जोड़ दूं तो देखिएगा ये त में री था, अब इसको नहीं लिखूंगा, ये केवल बताने के लिए था। और री के बाद में ये री झूठा वाला आया तो हमने इसको थोड़ा बड़ा बना दिया और ये शब्द क्या बनेगा बोलो, पितृण बनेगा। और ये पितृण शब्द जो है एसआई की परीक्षा में पूछा गया है और कई सारी परीक्षाओं में पूछा गया है। और इसका उच्चारण हमें कैसा करना चाहिए, पितृण करना चाहिए। क्या करना चाहिए? मैंने जब हिंदी बृहद व्याकरण कोश पुस्तक लिखी तो यहां पर ये जो री जो था उसका फॉन्ट ढूंढने के लिए जो है पसीने आ गए थे कि इसका फॉन्ट ही नहीं मिल रहा था, क्योंकि हिंदी में ये जो है इस प्रकार की परंपरा तो है, हमने तृण तो लिखा है, लेकिन हमें यदि बड़ा री लिखना है तो ये वाला जो फॉन्ट है, ये वाला जो चिन्ह है, ये सामान्य टाइपिस्ट को मिलता ही नहीं है।
तो ध्यान रखो ये। इसी प्रकार से हमने कहा एक शब्द है हमारे पास मातृ और एक शब्द है हमारे पास ऋण। माता का ऋण होता है, पिता का ऋण होता है, और ये शब्द क्या बनेगा बोलो? मातृण, इस प्रकार से बनेगा। इसी प्रकार से जामात्री शब्द होता है, जामात्री जमाई को कहते हैं। जामात्री के साथ में ऋण जोड़ दोगे तो शब्द क्या बनेगा बोलो? जामात्रीण, जमाई का जो ऋण है। एक शब्द जो है बहुत प्रचलन में था संस्कृत में, हिंदी में पूछा जा सकता है, भ्रातृधन रिकार। रिकार का मतलब आप समझते ही हैं, और ये शब्द बनता है भ्रातृकार। क्या बनेगा बोलो? भ्रातृकार। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं, लेकिन इसको हमें, इसके कुछ ज्यादा उदाहरण नहीं है। इसी प्रकार से हमने कहा दात्री, दाता का ऋण, दात्री धन ऋण, तो शब्द क्या बनेगा बोलो? दात्रीन बनेगा। और यहीं पर इसी के साथ में मैं आपको दीर्घ संधि को समाप्त करता हूं। मानी कि पांच संधियों में जो एक संधि है दीर्घ संधि, वह समाप्त हो गई। एक बार ध्यान कीजिए, वापस रिवाइज करते हैं, देखिएगा मैंने यहां से शुरू किया था कि जाति के आधार पर दो प्रकार के स्वर होते हैं, वो लोग कौन कौन से? सजातीय और विजातीय। सजातीय में चार जोड़े मैंने बताए, चौथे का जो है वो अपवाद है, हिंदी में माना नहीं जाता, पूछा जाता है। अ आ परस्पर कैसे भी आए, ई ई परस्पर कैसे भी आए, उ उ परस्पर कैसे आए, बनना क्या है बोलो? बड़ा बनना है, दीर्घ बनना है। चौथा मैं आपको बता चुका हूं। और इसके अलावा ये असवर्ण, असवर्ण का मतलब है अ के बाद में ई यदि आ रहा है तो ये सवर्ण नहीं है कहेगा, ये असवर्ण या विजातीय स्वर कहलाएगा। अ के बाद में उ आ गया तब भी ये क्या कहलाएगा बोलो? विजातीय कहलाएगा। तो बाकी की जो दीर्घ और वृद्धि संधियां हैं, कौन सी बताओ बोलो? दीर्घ और वृद्धि संधि जो है वो विजातीय है, सॉरी गुण और वृद्धि संधि, माफ करें, गुण और वृद्धि संधि जो है वो क्या है बोलो? विजातीय है। और जो दीर्घ संधि है वो क्या है बोलो? सजातीय है। ये हमें ध्यान रखना है। अब देखिए यहां पर विजातीय स्वर हो गया, तो यहां पर ये चीजें आपको समझ में आ गई। इससे पहले हम थोड़ा सा चलना चाह रहे हैं, देखिएगा ये यहां से हमने शुरू किया था और यहां पर देखिएगा गुण संधि में क्या क्या आएगा? ए, ओ और अर। और वृद्धि संधि में क्या आएगा बोलो? आई और औ। संस्कृत वाले विद्यार्थी भी यदि इस कक्षा को सुन रहे हैं तो वहां पर आर भी होता है, लेकिन हिंदी में आर वाले जो वर्ण हैं उनको हम गुण संधि के अपवाद मान लेते हैं। अभी हम बात करने वाले हैं, ये ध्यान रखिएगा। तो यहां पर देखिएगा गुण स्वर किससे होगा बोलो? ए, ओ और अ, अर। मनी कहीं पर ए की एक मात्रा लिख जाए, ओ की एक एक वर्तनी दिख जाए, मात्रा क्या वर्तनी, और जहां पर शी पर और तू पर ऊपर र दिख जाए, ऋषि ऋतु और न पर ऋण पर, तो वहां पर गुण संधि हमें कहनी चाहिए, ये ध्यान रखिएगा।
तो शुरू करता हूं मैं दूसरी गुण संधि। एक बार यहां से आपको पूर्व ज्ञान जो है इसको देख लीजिएगा, इसको मत देखिए, इस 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 बॉक्स को देखिए और मैं आगे लिए चलता हूं। दिमाग में वही रखिए जो यहां पे मैंने आपको बताया है। और यहां पे देखिएगा, ये रहा आपकी दूसरी संधि जिसको हम क्या बोलते हैं बोलो? गुण संधि। और गुण संधि में जैसा कि मैं बता चुका हूं कि कौन कौन से वर्ण होते हैं बोलो, एक तो ए है, एक ओ है और एक तीसरा क्या है बोलो? अर है। अब यहां पर हमें यह जानना है कि ए बनेगा कैसे। तो इस गुण संधि के पहली बात तो मुख्य रूप से तीन पार्ट हो गए, ए वाला, ओ वाला और अर वाला। जैसा कि दीर्घ संधि में चार पार्ट थे, वैसे ही गुण संधि जो है उसमें कितने पार्ट हो गए बोलो? तीन हो गए। कितने हो गए? तीन हो गए। चलो मित्रों बहुत ध्यान से सुनना है। देखिएगा कि ये देखिए पहला जो है वो इस पार्ट की बात करते हैं हम। देखिए अ या आ के बाद में ह्रस्व ई या दीर्घ ई कोई भी आएगा तो रिजल्ट जो आएगा दोनों के वर्ण के स्थान पर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा बोलो? मानी अ और आ के बाद में प्रथम पद का अंतिम वर्ण अ या आ हो, अंतिम पद का पहला वर्ण जो है वो ई या ई हो, तो दोनों के स्थान पर जो वर्ण होने वाला है वो क्या है बोलो? ए। क्या होने वाला है? अब यहां पर देखिएगा कि कैसे आता है ये। जैसे हमने एक शब्द लिया देव और एक शब्द लिया हमने इंद्र। यहां पर व में क्या आ रहा है बोलो? अ। आगे क्या ए नहीं है ये बच्चों, ये अ है। क्या है बोलो? अ। और ये जो है आपका ए है, बोलो अ ए। मेरे साथ सभी लोग अभ्यास करें जो इस क्लास को सुन रहे हैं। अ ए अ ए। तो ये जो वर्ण है इसका उच्चारण स्थान कंठ है और इसका उच्चारण स्थान जो है वो कंठ तालु है। क्या है बोलो? ऐसा क्यों हुआ इसके बारे में हम बात करने वाले हैं, लेकिन वापस यहां आ जाता हूं। गुण संधि में तीन स्वर होते हैं, एक तो ए है, एक ओ है और तीसरा क्या है बोलो? अर है। ये जो ए है ये कैसे बना? प्रथम पद का अंतिम वर्ण अ या आ में से कोई एक सदस्य होना चाहिए यहां पर, और अंतिम पद का प्रथम वर्ण क्या हो सकता है? ई हो सकता है या तो फिर ई हो सकता है। इन दोनों के स्थान पर जो स्वर होने वाला है वो क्या होगा बोलो? ए होगा। क्या होगा? ए होगा। अब यहां पर देखिएगा, व में अ था और इंद्र में क्या था बोलो? ई। अब एक और दो और इसके स्थान पर क्या हो गया बोलो? ए हो गया। तो यहां पर ये जो शब्द बनेगा, एक ही वर्तनी हम ऐसे जोड़ जोड़ते हैं उसमें वर्ण में, तो एक शब्द क्या बना बोलो? देवेंद्र। क्या बना बोलो? देवेंद्र।
और यदि ये शब्द ऐसे होता देव धन ईश, तो यहां पर देखो अंतर क्या आया, यहां पर तो अ और ई मिल रहा था, लेकिन यहां पर व वाला ई और ईश वाला दीर्घ ई मिलके भी जो वर्ण का निर्माण करेंगे वो क्या क्या है बताओ, ए है। और जो शब्द बनता है वो शब्द क्या बनेगा बोलो, देवेश। क्या बनेगा? अब मैं आपसे कहूं इन दो शब्दों की संधि फटाफट कीजिएगा, एक तो महेंद्र की कीजिएगा, एक महर्ष की कीजिएगा, एक राकेश की कीजिएगा। फटाफट करो इन शब्दों की संधि। एक शब्द जो है वो है द्वारकेश, एक शब्द है गुडाकेश, गुडाकेश, एक शब्द है वाचेतर। फटाफट कीजिएगा इनका संधि विच्छेद फटाफट कीजिएगा। और एक शब्द है इतरेतर, एक शब्द है विवाहेतर, एक शब्द है प्राणेश, एक शब्द है नीलेश, एक शब्द है भावेंद्र। इन शब्दों का संधि विच्छेद कीजिएगा, अपने आप कीजिएगा, फटाफट करें। देखिए महेंद्र जो है इतनी देर तक हो जाना चाहिए, महाधन इंद्र होगा, महेश का महाधन ईश होगा। यहां पर विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है, राकाधन ईश, राकया, राख नहीं होता, राका रात्रि को कहते हैं। और राकेश जो शब्द है वह चंद्रमा का पर्याय है। किसका है बोलो? चंद्रमा का। तो राकाधन ईश है। इसी तरह से द्वारकेश शब्द जो है उसका संधिच्छेद होगा द्वारका धन ईश। यहां पर एक और जो है बड़ी गलती हम करते हैं, हम लिखते हैं द्वारिका, ये द्वारिका शब्द गलत है। इसी प्रकार से एक बहीन शब्द लिखते हैं, ये भी सही गलत है। शुद्ध शब्द होता है बहन, क्या होता है बोलो? बहन। और इसी तरह से द्वारिका नहीं होगा, बोलो क्या होगा? द्वारका होगा। गुड़ाकेश अर्जुन का विशेषण है। गुड़ा का निद्रा को कहते हैं, निद्रा का वह जो निद्रा का ईश है, गुड़ा का, और आगे है ईश, और वाच जो है, वाच धन ईतर, वाणी से इतर जो शब्द होता है, यहां पर भाव और इंद्र, नील और ईश, इंद्र ईश, प्राण और ईश, विवाह और इतर, और इतर और इतर बहुत महत्वपूर्ण है, बार बार पूछा जाता है। इतर का मतलब होता है अन्य, अन्य का अन्य के साथ जो संबंध होता है बच्चों उसका नाम इतरेतर होता है। कहां पर? हाँ, बहुत अच्छा बात है, ये ध्यान रखिएगा, बहुत अच्छी बात पूछी है। अब यहां पर देखिएगा महाशब्द, आपकी आपत्ति यह है कि हम यहां पर महा क्यों नहीं लिख सकते?
याद रखिएगा, संधि में सदैव मूल शब्द का प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होता है? मूल शब्द का। और जैसा कि हम जानते हैं कि हम मह मह नहीं, मूल शब्द क्या है? मूल शब्द तो होता है महत। क्या होता है बोलो? महत। महत का पुल्लिंग में बनता है महान, स्त्रीलिंग में बनता है महती, और भाववाचक संज्ञा उसकी होती है उसकी महत्ता। क्या होता है बोलो? महत्ता। लेकिन इस मह, महान का न चला गया और पीछे से जो हमने शब्द अपनाया वो क्या है बोलो? महाशब्द है। जैसा कि हम जानते हैं महासागर, बोलो हाँ या ना? महानदी। तो मूल शब्द जो होगा वह महा होगा। क्या होगा? महा होगा, महा नहीं होना चाहिए। और यही कारण है कि यहां पर देखिएगा, यहां पर हम कह रहे हैं कि द्वारका ही शब्द है, द्वारिका शब्द ही नहीं है, क्योंकि हमें हमारा मुख्य सुख के लिए बोलने के लिए हम इस प्रकार का प्रयोग कर देते हैं, जबकि शब्द क्या होता है? द्वारका। क्या होता है बोलो? द्वारका। तो इन चीजों का आपको विशेष ध्यान रखना है। चलिए आगे चलता हूं। पहला पार्ट जो था इसका वो ये था कि गुण संधि में ए और अर होता है। ए से बनने वाला उदाहरण बोलो, कर सकते हो हाँ या ना? ए का निर्माण कैसे होगा बोलो? प्रथम पद का अंतिम वर्ण अ या आ हो, अंतिम पद का प्रथम वर्ण ई और ई में से कुछ भी होगा तो बनेगा क्या बोलो? ए बनेगा। यह हमें विशेष रूप से ध्यान रखने वाली बात है। दूसरा जो पार्ट है गुण संधि का, बोलो कौन सा है वो? ओ वाला है। चलो गुण संधि के दूसरे पार्ट की बात करते हैं। गुण संधि दूसरा पार्ट, दूसरा पार्ट जो है वो ओ वाला है। अब ओ का निर्माण कैसे होता है कि प्रथम पद का अंतिम वर्ण अ या आ हो और इसका संयोग या उ ह्रस्व और दीर्घ से होगा तो रिजल्ट जो आएगा, यहां से एक सदस्य और यहां के एक सदस्य, बोलो बनेगा क्या? ओ। क्या बनेगा? जैसे मैंने कहा एक शब्द है मेरे पास विवाह शब्द है और एक शब्द है ले लिया मैंने उत्सव। ह में क्या था बोलो? अ है, आगे क्या है? उ है, दोनों इनका स्थान पर ओ बनेगा। ह का अ गया, उत्सव का उ गया, ओ आ गया, और ये शब्द जो बना वो क्या बना बोलो? विवाहोत्सव। इसी तरह से परिणय और उत्सव जो है वो क्या बनेगा? परिणोत्सव। ये ध्यान रखिएगा। तो बहुत सारे शब्द, इसके जितने भी शब्द जो बन सकते हैं, जैसे मैंने कहा महाधन ऊर्जा, बोलो क्या बनेगा? महोर्जा। क्या बनेगा बोलो? हा में क्या था? आ था। यहां पर जैसे मैंने और उ मिलाया, यहां पर मैं क्या मिला रहा हूं बोलो? हा में आ है और ऊर्जा में क्या है? उ, आ, उ मिलेगा तो भी बनेगा क्या बोलो? ओ बनेगा। और शब्द क्या बनेगा? महोर्जा। क्या बनेगा? महोर्जा।
तो बहुत सारे शब्द इस प्रकार से बन सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा, है ना। जैसे मैंने आपको कहा महाधन उद्योग, बोलो क्या बनाओगे? हाँ में आ है, शब्द क्या बनाओगे बोलो? महोद्योग। क्या बनेगा बोलो? महोद्योग। इस प्रकार से गुण संधि का दूसरा पार्ट हमें यह कहता है कि अ या आ के बाद में उ या उ आए तो दोनों के स्थान पर हमें क्या कर देना चाहिए? ओ कर देना चाहिए। बाकी शब्दों को आप खुद देखिएगा। अब देखो, ये गुण संधि का दूसरा पार्ट था, ये तीसरा पार्ट है, बोलो क्या है? अर। तो शुरू करता हूं, ये गुण संधि का तीसरा पार्ट। गुण संधि जो है उसका तीसरा भाग हमें क्या कह रहा है कि यहां पर अर बनेगा। क्या बनेगा बोलो? अर बनेगा। अर बनता कैसे है, इसका नियम लिखिएगा कि प्रथम पद का अंतिम वर्ण अ या आ हो और अंतिम पद का प्रथम वर्ण केवल री होगा। अ आ का योग यदि री से होता है तो ये शब्द क्या बनता है बोलो? अर बनता है। क्या बनता है? अर। अब इसकी एक पहचान लिखिएगा, यदि किसी भी शब्द पर शब्द के आगे शी देखो, तू देखो, ण देखो और इसके ऊपर र देखो, बहुत महत्वपूर्ण चीज है। किसी भी शब्द के आगे शी, तू, ण और या फिर चा के ऊपर र देखो या फिर भ के ऊपर भी रहता है, लेकिन ये इतना ही, अभी इतना ही करो। ये तीन महत्वपूर्ण है, बाकी दो उदाहरण और है, मैं अलग से दे दूंगा। मानी शी, तू और न, बोलो शी, तू और न। सभी बच्चे जो इस कक्षा को सुन रहे हैं वो अभ्यास कीजिएगा। यदि आप शी पर, यदि तू पर और न पर र, अर्ध र, र देखो तो वहां पर जो संधि होगी वो क्या होगी बोलो? गुण संधि होगी। जैसे मेरे पास एक शब्द है, पहला शब्द मैं लिख देता हूं महर्षि। क्या लिखा है? महर्षि। एक शब्द मैंने लिख दिया तू वाला, जैसे मैंने लिखा ग्रीष्म ऋतु। क्या लिखा बोलो? ग्रीष्म ऋतु। और एक शब्द मैंने लिख दिया देवर्ण। क्या लिखा बोलो? देवर्ण लिख दिया। एक शब्द लिख दिया मैंने सामर्चा, सामर्चा। और एक शब्द लिख दिया मैंने राजर्षभ। ये सारे के सारे शब्द जो हैं वह गुण संधि के उदाहरण हैं। और यहां से बहुत बार प्रश्न पूछे जाते हैं, इस बात को हमें ध्यान रखना है। देखिएगा ऐसा क्यों किया मैंने, इसलिए किया क्योंकि री से शुरू होने वाला एक शब्द तो क्या है बोलो? ऋषि है। एक शब्द क्या है? ऋतु है। एक शब्द क्या है बोलो? ऋण है। एक शब्द क्या है बोलो? ऋचा है। और एक शब्द है ऋषभ। क्या है? ऋषभ बेल को कहते हैं, ऋषभ।
और ये जो ये जो आप इसमें जो र देख रहे हो, ये री देख रहे हो, ये वाले, ये री जो है उसका क्या बना दिया हमने बोलो? र बना दिया। क्या बना दिया? र। इसलिए ये र ऊपर चला जाता है और शी, तू, न और चा इस प्रकार से वर्ण बनते हैं। इसीलिए मैंने कहा कि शी पर, तू पर और न पर यदि आप र देखो तो वहां पर जो संधि होगी, बोलो कौन सी संधि होगी? गुण संधि। ये ध्यान रखिएगा। और अब इसका उदाहरण जो है, इसका संधि विच्छेद क्या होगा? तो महाधन ऋषि, बोलो शब्द क्या बनेगा? महर्षि। क्यों बनेगा बताने की जरूरत ही नहीं है। हा में आ है, ऋषि का आरंभिक अ है, ये एक था, ये दो था, इनके स्थान पर एकादेश मैंने अर कर दिया। अब मह का आ गया तो ऐसे हलंत रह गया, और ये आ और री के स्थान पर, दोनों के स्थान पर अर बन गया, ऋषि का शी पीछे रह गया। अब इन सब वर्णों को जोड़ दोगे तो ये मह था, ये ह म अ जुड़ेगा तो ह पूरा हो जाएगा, र ऊपर चला जाएगा और शब्द क्या बन जाएगा बोलो? महर्षि। क्या बनेगा? महर्षि। ये विशेष करके इस प्रकार की जो चीजें हैं उसको हमें ध्यान में रखना चाहिए कि बनता कैसे है। इसी तरह से मैंने एक शब्द लिया ग्रीष्म, क्या लिया बोलो? ग्रीष्म। और आगे शब्द था ऋतु शब्द था, म में क्या था? अ था, आगे क्या है? री है, अ के बाद में री आया, अर बन गया। ग्रीष्म का जब म गया तो म हलंत हो गया, म का अ और ऋषि ऋतु वाला री बनकर के मिलकर के अर बन गया, ऋतु का आगे तू रह गया। इन वर्णों को संयोग कर दोगे तो ग्री को तो ग्री लिखोगे, श को श लिखोगे, लेकिन म म अ जुड़ जाएगा, र हलंत है, हलंत र ऊपर चला जाता है और शब्द क्या बनेगा बोलो? ग्रीष्म ऋतु। क्या बनेगा? <coughs> इसी प्रकार से अब ये चीज आपके लिए इजी हो गई होगी। देवधन ऋण होगा, व वाला अ और री वाला ई मिलकर के अर बना, ये चला गया, ये चला गया और ये शब्द क्या बन गया बोलो? देवर्ण बन गया। इसी तरह से एक शब्द है साम, हम जानते हैं ऋक यजु साम और अथर्व, ऋक यजु साम और अथर्व, ये जो चार वेद हैं उसमें तीसरा वेद है कौन सा? सामवेद। और ऋचा मंत्र को कहते हैं। सामवेद की जो ऋचाएं हैं वो जो है ऋचा इस प्रकार से लिखा जाता है। म में देखिएगा क्या है? अ है, आगे क्या है? री है। म का अ, ऋचा का री, दोनों के स्थान पर अर हो गया, दोनों ये घर चले गए तो म हलंत रह गया और बीच में अर आ गया, ऋचा का चा रह गया। इन सब को शब्द खंडों को जोड़ दोगे तो सा, म म अ जुड़ा तो म पूरा, र ऊपर चला जाएगा और शब्द क्या बनेगा बोलो? सामर्चा। क्या बनेगा? सामर्चा।
ये ध्यान रखिएगा। और इसी प्रकार और इसके उदाहरण क्या हो सकते हैं, देखिए हमने एक लिया ग्रीष्म ऋतु, इसी तरह से मैं कुछ उदाहरण लिख रहा हूं, आपको संधि विच्छेद करना है। एक शब्द है, फटाफट कीजिएगा। सभी लोग जो इस कक्षा को सुन रहे हैं वह पूरी तैयारी के साथ बैठे हैं। एक तो ये ध्यान रखिएगा, भाषा की जो कक्षा है वो सुनने की नहीं है, वो अभ्यास करने की है, और जितना आप लोग अभ्यास करोगे उतना ही आपको फायदा होने वाला है। तो इसको जैसे जैसे मैं कह रहा हूं उसको साथ साथ में लिखते ही जाइएगा, नहीं तो घर पे जाकर के भूल जाओगे। ये कहानी जो मैं कह रहा हूं ये आपको स्थायी बनाने के लिए कुछ संकेत आपको लिखित रूप में आपके पास होने चाहिए, ताकि आप जब मैं यहां से चला जाऊं तो आप देख पाओ कि क्या पढ़ा था। एक वर्षा ऋतु है, एक वसंत ऋतु है, एक शीत ऋतु है, एक हिम ऋतु है, एक प्रेम ऋतु है, एक शरद ऋतु को भी कहते हैं, लेकिन शरद ऋतु जो है वो गलत है। शरद ऋतु शब्द बनाते हैं, लेकिन शरद में द हलंत होता है। हिंदी में चल तो गया है ये, लेकिन फिर भी गलत है, इसलिए हम गलत को नहीं चलाएं। और इसी प्रकार जैसे महर्षि था, राजर्षि हैं, इसी प्रकार से कण्वर्षि हैं, इसी प्रकार से नारदर्षि हैं, इसी प्रकार से देवर्षि मैंने शब्द शायद लिखा है या लिख दिया है, देवर्षि है, देवर्षि लिख चुका हूं। इसी प्रकार से एक शब्द है धीरर्षि, एक शब्द है भारतर्षि, और एक शब्द है जगर्षि। अब देखिएगा इनका संधि विच्छेद आपको तुरंत कर लेना चाहिए। पहले तो ये ध्यान रखो, इन सब पर देखो, शी पर और तू पर इस प्रकार से र दिखाई दे रहा है, तो र दिखाई दे रहा है तो हमें ये ध्यान रखना होगा कि यहां पर संधि जो होगी वो क्या होगी, बोलो गुण संधि। अब देखिएगा इनका, इसका जो संधि विच्छेद होगा आप अपने आप को चेक कीजिएगा क्या ऐसे ही क्या है। वर्षाधन ऋतु, यहां पर वसंत प्लस ऋतु हो जाएगा, यहां पर शीता नहीं करना है, शीत ऋतु हो जाएगा, यहां हिम का हो जाएगा, यहां प्रेम हो जाएगा, यहां जग ऋषि हो जाएगा, यहां भारत और ऋषि हो जाएगा, यहां पर धीर और ऋषि हो जाएगा, यहां पर नारद हो जाएगा और ऋषि हो जाएगा, यहां पर कण्व, कण्व और ऋषि हो जाएगा, और यहां पर मूल तो होता है राजन, राजन नहीं आए तो राज को दीजिएगा ना लोप होने के बाद में, और राज भी नहीं आए तो भारी मन से राजा और ऋषि भी आप यहां पर कर सकते हो, ये ध्यान रखिएगा। और इसी के साथ गुण संधि का ये तीसरा पार्ट भी समाप्त होता है। लेकिन लिख लिया होगा आप लोगों ने, फटाफट लिखिएगा, फटाफट लिखिएगा।
चलिए गुण संधि के अपवाद, गुण संधि के अपवाद। बच्चों एक शब्द है दश और एक शब्द है ऋण। ये श में क्या है? अ, आगे क्या है बोलो? री। होना क्या चाहिए था? अर, लेकिन अर नहीं होकर के यहां पर क्या हुआ? आर. बनना क्या चाहिए था ये? दशर्ण, लेकिन दशर्ण नहीं बन करके ये क्या बन गया बोलो? दशार्ण। क्या बन गया? और इसलिए ये क्या हो गया? इसका अपवाद हो गया। क्या हो गया? अपवाद हो गया। चलो इसी प्रकार से एक शब्द है वस्त्र और एक शब्द है ऋण। देखिए त्र में क्या है? अ, आगे क्या है? री। होना क्या चाहिए था? अर, नहीं हुआ, क्या हुआ? आर. क्योंकि व्याकरण को भी, व्याकरण भी भाषा को अपने नियमों के अनुसार नहीं चला सकती, ये ध्यान रखिएगा। माने कि व्याकरण जो है पहले भाषा का जन्म होता है और तदनंतर भाषा लोक में व्यवहृत होती है, और लोक व्यवहृत भाषा को देख करके कुछ ऋषि मुनि या कुछ चिंतक लोग हुए जिन्होंने हमारे नियम कानून कायदे बनाए, ऐसा था। लेकिन फिर भी कुछ शब्द जो हैं हमारे पूर्वजों ने वस्त्रण नहीं बोला, क्या बोला बोला बोलो वस्त्रार्ण, क्या बोला? तो ये अर नहीं होकर के क्या हो गया था बोलो? आर. इसी तरह से पहले छोटे छोटे ऋण ऋण लिए जाते थे, कंबल खरीदने के लिए ऋण जो लिया जाता था उसको कमलर्ण नहीं कहते थे, क्या बोलते थे बोलो? कमलार्ण। क्या होता था बोलो? और जो भवन खरीदने के लिए जो ऋण लिया जाता था, भवन धन ऋण, तो ये शब्द क्या बना बोलो? भवनार्ण। क्या बना? ये बहुत महत्वपूर्ण शब्द है, ये गुण संधि के अपवाद है। अपवाद का मतलब है कि जिस शब्द का निर्माण जिस नियम के तहत होना चाहिए था उस नियम के तहत नहीं होकर के किसी अन्य नियम से यदि कोई कार्य सिद्ध होता है तो वो उस संधि का अपवाद हो जाता है। और ये उदाहरण तो वृद्धि संधि के हो गए हैं, किसके हो गए हैं? लेकिन जो अपवाद हैं वो किसके हो गए बोलो? गुण संधि के हो गए। और इसी तरह से एक शब्द है भवन, भवन बनाने के लिए ऋण लिया जाता था, बोलो क्या कहलाएगा वो? भवनार्ण नहीं होता। यदि भवनार्ण होता तो ये दीर्घ संधि गुण संधि होती, लेकिन यहां पर भवनार्ण बना, इसका मतलब अर नहीं बन करके क्या बन गया? आर बन गया, और शब्द क्या बना बोलो? भवनार्ण। इसी तरह से वत्सतर, एक शब्द है वत्सतर धन ऋण, तो ये शब्द जो है वो वत्स तराण, इस प्रकार से ये बनता है। वत्सरा तरण नहीं बना, तराण बना, गुण संधि का अपवाद हो गया। और इसी तरह से एक जो है ऋण उतारने के लिए जो ऋण लिया जाता था उसको ऋणार्ण नहीं बोल करके हम लोग बोलते हैं ऋणार्ण। क्या होता है बोलो? ऋणार्ण। तो बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द ये है, आपके शब्दकोश में सम्मिलित हो जाने चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। जीवन में जितना इनका अभ्यास करोगे उतना ही आपको फायदा होगा। कोशिश, प्रयास हमें ये करना चाहिए कि भवन बनाने के लिए यदि हम ऋण लेते हैं तो उसको हमें भवनार्ण बोलना चाहिए, क्योंकि एक एक शब्द हमारी अद्वितीय चिंतन परंपरा का एक बहुत ही एक एक उज्जवल रत्न था, लेकिन हमने उन शब्दों को आजकल कहीं खो दिया है। और इस अंधाधुंध जो जीवन जो है उसके अंदर हमें प्रयास करना चाहिए, हमें तमाम तरह की भाषाएं सीखनी चाहिए। हमें पूर्वज, हमारे जो पूर्वज जो थे वो संस्कृत बोला करते थे। हम जानते हैं कि राजा भोज का समय जो था वो इस संस्कृति में संस्कृत के लिए स्वर्णिम युग था, स्वर्ण युग था। और वहां पर पूरा भारतवर्ष का जो संतति, भारत की जो संतति थी वो संस्कृत में बात किया करती थी। यथा संप्रति वयम हिंदी माध्यमेन वार्तां कुर्मः, जैसे अभी हम हिंदी माध्यम से वार्ता करते हैं, तद्वत एव अस्माकं पुरातनः ये जनाः आसन, जो हमारे पूर्वज लोग थे, पूर्वजाः आसन, ते सर्वे जनाः संस्कृत माध्यमेन परस्परम व्यवहारं कुर्वन्ति स्म, वो संस्कृत माध्यम से व्यवहार करते थे। लेकिन आज हमारी भाषा क्या हो गई है? इंग्लिश हो गई है। क्या हो गई है? आधी हिंदी है और आधी इंग्लिश हो गई है। तो इंग्लिश को स्वतंत्र रूप से सीखिएगा, ग्लोबल भाषा है, बिल्कुल सीखना चाहिए। लेकिन हमें हिंदी बोलते वक्त हमारा प्रयास ये होना चाहिए कि हम विशुद्ध रूप से हमारे मुख से निकलने वाला प्रत्येक शब्द रत्न हिंदी का ही हो, तभी आनंद आएगा। और खिचड़ी।